जीतेगा इंडिया और इंशाअल्लाह जीतेगा। इंडिया जी तेजी से टर्न होकर बढ़ा और बढ़ता रहा, बढ़ता गया, फाइनल में पहुंच गया। तो चाहे ऑस्ट्रेलिया उसके सामने आए, नहीं फर्क पड़ता है। ऐसा कुछ नहीं है कि इससे पहले टीम इंडिया ने फाइनल न जीता हो। सारे रिकॉर्ड हैं हमारे पास और खिलाड़ियों का पूरा सीरीज है हमारे पास। ऐसा नहीं कि हमारे पास बैट्समैन नहीं है या बॉलर नहीं है या फील्डिंग करने वाले लोग नहीं है, सब कुछ है। इंशाअल्लाह ये मैच इस बार का वर्ल्ड कप भारत में खेला गया है, भारत में ही कप रहेगा। नहीं, दुआ तो सारा मुल्क कह रहा है, अब तो सारे मुल्क के लोग यही कह रहे हैं, बस हम कप देखना चाहते हैं कोहली के हाथ।
वर्ल्ड कप फाइनल का हीरो आप किसे देख रहे हैं?
नहीं नहीं, हीरो तो फाइनल के दिन जो अच्छा खेलेगा, लेकिन कप तो कप्तान के हाथ में रहेगा। तो सबका सपना यह है कि भाई कप कप्तान के हाथ में हो और उस कप को लेकर वो बेचारा एक बार चमके और पूरे भारत के लोग उछलें, कूदें, नाचें, गाएं, खुशी मनाएं, क्योंकि स्पोर्ट्स एक पार्ट है जिंदगी का। और कभी भी आपके बच्चे जीतते हैं, जो जितनी खुशी होती है वैसे ही मुल्क जीतता है तो भी उतनी ही खुशी होती है। लेकिन हमारा मुल्क अगर जीत गया तो पूरे चौक चौराहे पर, गलियों में, गांव में, आप चौपालों में, गांव के मोहल्लों में देखेंगे, आप फाइनल के दिन देख लेना, आप देखना तमाम चौक चौराहों पर सारे नौजवान टकटकी लगा कर देखेंगे और एक एक मैंने चौवा और छक्का जो आप देखते हैं और या एक एक विकेट पर इंडिया के पक्ष में जो कुछ होगा उसकी एक्टिविटी का असर उनके चेहरे पर आपको दिखेगा, उनका उनका चेहरा किस तरह से खिलता चला जाएगा वो आप देख लेना। ये है मुल्क की मोहब्बत। विराट कोहली को भी भारत रत्न मिलना चाहिए। जब विराट कोहली के महानतम बल्लेबाज होने का हमको गर्व है तो हमको मोहम्मद शमी के महानतम बॉलर होने का भी गर्व होना चाहिए।
क्या आप कहना क्या चाहते हैं, खुल के बताएं।
मैं तो देश के प्रधानमंत्री जी को कहता हूं कि आप ऐसे अखबारों को देखिए और उनको कहिए कि भाई ये काम तुम हमारे देश में क्यों कर रहे हो।
नफरत फैलाने का काम।
नफरत एक तरह से इनडायरेक्टली के मुसलमान अगर है, अरे भाई भारतीय खेल रहे थे वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड के खिलाफ, मोहम्मद शमी नहीं खेल रहा था, वर्ल्ड कप इंडिया खेल रहा था।
इंडिया के
तो इंडिया खेल रहा था और इंडिया के जितने भी टीम मेंबर थे वो सब जो है ये सोचकर उतरे थे कि ये मैच जीतना, और जो सोचकर ही उतरा जाता है मैच जीतने का तो सबको श्रेय जाता है, लेकिन जिसकी बड़ी भूमिका उसका नाम ज्यादा होता है। तो बड़ी भूमिका, इससे बड़ी भूमिका क्या हो सकती है कि कोई एक मैच में रन कम देकर सात विकेट ले ले, सधी सधाई बॉलिंग करे और विपक्षी टीम को बिल्कुल खड़ खड़बड़ा कर रख दे, लड़खड़ा कर रख दे, और उसके बाद भी आप साहब उसका नाम नहीं छापेंगे।
लड़खड़ा दे।
ये जांच का विषय है कि कौन सी सोच है यहाँ भारत में जो इस तरह।
लेकिन योगदान तो विराट कोहली का भी है ना। विराट कोहली की आपने देखा होगा सेंचुरी हुई, श्रेयस अय्यर की भी सेंचुरी हुई, तो सर
इंसाफ की बात आप बताइए कि जिस स्टेज पर ये मैच था अगर मोहम्मद शमी वाकई विकेट लेना शुरू नहीं करता तो ये मैच इंडिया जीत जाता क्या? इंसाफ से बताइए। भारत के जितने लोग लाइव देख रहे होंगे उनको अब मेरी बात याद आएगी कि ये कोई नहीं कह रहा था, श्योर श्योरिटी नहीं थी।
ना ना, इंसाफ की बात रही तो मोहम्मद शमी ने बिल्कुल बेहतरीन गेंदबाजी की है, तो इसमें दो राय नहीं है। लेकिन लेकिन जहां तक 300 के आंकड़े के करीब ये न्यूजीलैंड की टीम पहुंच चुकी थी और वहीं पर जो अगर शतक नहीं मारता विराट कोहली तो इंडिया आसानी से हार जाती। इस बात को भी आप एक्सेप्ट कीजिए।
नहीं नहीं, कौन नहीं एक्सेप्ट कर रहा साहब विराट कोहली को? कौन छोटा खिलाड़ी कह रहा? विराट कोहली के कद को कौन छोटा कर रहा? विराट कोहली तो महान बल्लेबाज है, लेकिन अरे मैं कह रहा हूं वो
दुनिया में सबसे ज्यादा शतक अब उनके नाम हो।
सचिन तेंदुलकर भगवान जो है क्रिकेट का, उनका रिकॉर्ड
तो
बदल गए, भगवान बदल गए क्रिकेट
तोड़ा है।
मैं कह रहा हूं कि विराट कोहली के किसी भी कारनामे को कोई कभी नकार ही नहीं सकता है। विराट कोहली को भी भारत रत्न मिलना चाहिए। बिल्कुल,
और शमी को
मैं यही तो कह रहा हूं कि जब विराट कोहली के महानतम बल्लेबाज होने का हमको गर्व है तो हमको मोहम्मद शमी के महानतम बॉलर होने का भी गर्व होना चाहिए। कोई अगर विकेट कीपर है और वो अगर बड़ा एक्सपर्ट है तो आपको आज बता दूं, मैच में 25% जो भूमिका है वो विकेट कीपर का होता है। विकेट कीपर स्टंप करता है, विकेट कीपर कैच लेता है, माने ऑफ और लेग कट का सब ज़्यादा निगरानी जो है सब ज़्यादा वो विकेट जिम्मेदारी होती है।
सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी होती है।
अब आप मान लीजिए कि कीपिंग किसी ने की और अच्छी की और आपने पूरे मैच जीतने के बाद उसका नाम नहीं लिया तो विकेट कीपर का अपमान है। सबसे ज़्यादा रिस्क भी है वो जो जगह है ना विकेट कीपर का, हकीकत में सबसे ज़्यादा रिस्क है लाइफ का। तमाम तर माने सुरक्षा का उपकरणों के बाद भी खतरा उसी के ऊपर है और वो बैट्समैन के चार कदम तीन कदम पीछे खड़ा है और उसने कई स्टंप भी किए, कई कैच भी लिए, नो बॉल ओ वाइड बॉल नहीं जाने दिया और आप उस एवरेज को भूल जाएं अगर मैच में, भाई उसकी भी भूमिका। तो मेरा कहना है कि जब कोई इस पर लिखे या कोई इस पर बोले तो वो उस पूरी टीम के उन तमाम योगदान का बखान करे इंसाफ के साथ, ईमानदारी के साथ।
चलिए मौलाना, एक बात है कि आज जो है तो इंडिया इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला होगा, तो आप क्या कहना चाहेंगे टीम इंडिया की जीत के लिए?
इंडिया का और ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला होगा।
और चक दे इंडिया,
जीतेगा इंडिया, जीत नहीं जीतेगा इंडिया और इंशाअल्लाह जीतेगा। और ये मैच देखिए, कुछ चीज़ें जो है ना पहले से असर दिखाती हैं और वो असर दिखने लगा है। आ, इंडिया जिस तेज़ी से टर्न होकर बढ़ा और बढ़ता रहा, बढ़ता गया, और अब जब सेमीफाइनल में वो पूरी तरह से बेहतरीन जीत के साथ आगे आ गया, फाइनल में पहुंच गया, तो चाहे ऑस्ट्रेलिया उसके सामने आए या साउथ अफ्रीका, नहीं फर्क पड़ता है।
फर्क नहीं पड़ता।
और ऐसा कुछ नहीं है कि इससे पहले टीम इंडिया ने फाइनल न जीता हो, सारे रिकॉर्ड हैं हमारे पास और खिलाड़ियों का पूरा सीरीज है हमारे पास। ऐसा नहीं कि हमारे पास बैट्समैन नहीं है या बॉलर नहीं है या फील्डिंग करने वाले लोग नहीं है, सब कुछ है। इंशाअल्लाह।
ये मैच इस बार का वर्ल्ड कप भारत में खेला गया है, भारत में ही कप रहेगा।
टीम इंडिया को क्या दुआएं देना चाहेंगे आप अपने?
नहीं, दुआ तो सारा मुल्क कह रहा है, अब तो सारे मुल्क के लोग यही कह रहे हैं, बस हम कप देखना चाहते हैं कोहली के हाथ।
वर्ल्ड कप फाइनल का हीरो आप किसे देख रहे हैं?
नहीं नहीं, हीरो तो फाइनल के दिन जो अच्छा खेलेगा, लेकिन कप तो कप्तान के हाथ में रहेगा। तो सबका सपना यह है कि भाई कप कप्तान के हाथ में हो और उस कप को लेकर वो बेचारा एक बार चमके और पूरे भारत के लोग उछलें, कूदें, नाचें, गाएं, खुशी मनाएं, क्योंकि स्पोर्ट्स एक पार्ट है ज़िंदगी का। और कभी भी आपके बच्चे जीतते हैं, जो जितनी खुशी होती है वैसे ही मुल्क जीतता है तो भी उतनी ही खुशी होती
ये है कहीं मौलाना, बहुत अच्छी बात।
नहीं, मुल्क जीतता है तो भी उतना ही खुशी होती है। मेरा बच्चा खेल रहा होता अगर उसमें, तो बच्चे के जीत की खुशी शायद मुल्क के जीत की खुशी से बड़ी नहीं हो सकती। बच्चा एक बार उसका परफॉर्मेंस खराब हो जाएगा कोई बात नहीं, लेकिन हमारा मुल्क अगर जीत गया तो पूरे चौक चौराहे पर, गलियों में, गांव में, आप चौपालों में, गांव के मोहल्लों में देखेंगे। आप फाइनल के दिन देख लेना, आप तो रिपोर्टर हो, आप तो करते हो, आप देखना तमाम चौक चौराहों पर सारे नौजवान टकटकी लगा कर देखेंगे और एक एक मैंने चौवा और छक्का जो आप देखते हैं और या एक एक विकेट पर इंडिया के पक्ष में जो कुछ होगा उसकी एक्टिविटी का असर उनके चेहरे पर आपको दिखेगा, उनका उनका चेहरा किस तरह से खिलता चला जाएगा वो आप देख लेना। ये है मुल्क की मोहब्बत।